नमस्कर दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है। हिंदु धर में तुलसी के पौधे का विशेश्व महत्व है। जिन घरों में तुलसी की पूजा नेमित होती है। उस घर में मा लक्ष्मी और भगवान विश्णु की कृपा बनी रहती है। वहीं तुलसी के पौधे के महत्व को देखते हुए सादू संतों ने 25 दिसंबर 2014 को तुलसी दिवस मनानी की शुरुवात की। उसी समय से हर सार 25 दिसंबर को यानि कल तुलसी पूजन दिवस मनाया जाता है। तो आएए जाते हैं आज इस वीडियो में कि तुलसी दिवस पूजा करते समय हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तुलसी पूजन दिवस पर क्या करना चाहिए। प्रात जल्दी उठकर सनान करने के पश्चात पूजा घर में पूजन के साथ तुलसी की भी पूजा करनी चाहिए। तुलसी के नीचे हमेशा गाय के शुद घी का दीपक जलांकर रखना चाहिए इसी के साथ नयमित रूप से संध्या के समय भी तुलसी में दीपक जरूर जलाना चाहिए तुलसी में दीपक जलाने के साथ ही तुलसी में जल अर्पित करके परिक्रमा अवश्य करने चाहिए तुलसी का पोधा गुरवार के दिल लगाना चाहिए यदि आप रती दिन तुलसी पूझन करते हैं और जल चड़ाते हैं तो इस बात का ध्यान रखेगी रविवार के दिन तुलसी में जन नहीं चड़ाना चाहिए यदि आप संध्याकाल में पूजन कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि तुलसी को दूर से ही प्रडाम करें भूल कर भी शाम को तुलसी के पौधे को स्पर्ष नहीं करना चाहिए मानिता के अनुसार महिलाओं को तुलसी पूजा करते समय बालों को खुला नहीं रखना चाहिए अन्य पूजा अनुष्ठानों की तरह तुलसी पूजा करते समय भी बालों को बान कर रखना चाहिए कई बार देखने में आता है कि घर में सभी सदस से एक एक करके तुलसी में जल अरपित करते हैं लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए अधिक जल से तुलसी की जड़ को नुकसान पहुंचता है जिससे वे सूख जाती है और तुलसी का सूखना शुब नहीं माना जाता अकसर लोग तुलसी को चुनरी उड़ाने के बाद उसे बदलते नहीं है लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए अन्य देवी देफताओं की तरह तुलसी के वस्त्र भी बदलते रहने चाहिए तुलसी तोड़ते समय ध्यान रखे कि पहले प्रणाम करने के बाद ही पत्ते तोड़े। इसके साथ ही इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि तुलसी कभी भी नाखून से खीच कर नहीं तोड़नी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शे में ज़रूर बताइएगा वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा।